हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का T S G K class YouTube channel में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे bharatiya itihas के प्रमुख तिथि के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। फ्रेंड्स, आज का पहला प्रश्न है, सम्राट अशोक की मृत्यु कब हुई? इसका सही जवाब है 232 ईसा पूर्व में सम्राट अशोक की मृत्यु हुई। अगला प्रश्न है, विक्रम संवत का प्रारंभ किसने किया? इसका सही जवाब है विक्रमादित्य द्वारा अंठावन ईसा पूर्व में विक्रम संवत का प्रारंभ हुआ। अगला प्रश्न है, सेंट थॉमस का भारत आगमन कब हुआ था? इसका सही जवाब है चौदह या पंद्रह ईस्वी में सेंट थॉमस का भारत आगमन हुआ था। अगला प्रश्न है, गुप्त वंश का शासनकाल कब से कब तक रहा? इसका सही जवाब है 240 से 280 ईस्वी तक गुप्त वंश का शासन रहा। अगला प्रश्न है, सिकंदर ने भारत पर आक्रमण कब किया था? इसका सही जवाब है 326 ईसा पूर्व में सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया था। अगला प्रश्न है, सिकंदर की मृत्यु कहाँ और कब हुई थी? इसका सही जवाब है 323 ईसा पूर्व में बेबीलोन में सिकंदर की मृत्यु हुई थी। अगला प्रश्न है, सेल्यूकस ने भारत पर आक्रमण कब किया था? इसका सही जवाब है 305 ईसा पूर्व में सेल्यूकस ने भारत पर आक्रमण किया था। अगला प्रश्न है, अशोक का शासन कब से कब तक रहा? इसका सही जवाब है दो सौ अड़सठ से 232 ईसा पूर्व तक अशोक का शासन चला। अगला प्रश्न है, यूनानियों का भारत में आगमन कब हुआ? इसका सही जवाब है 200 ईसा पूर्व में यूनानियों का भारत में आगमन हुआ। अगला प्रश्न है, बौद्ध धर्म के संस्थापक महात्मा बुद्ध का जन्म कब हुआ था? इसका सही जवाब है पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ था। अगला प्रश्न है, संत कबीर का जन्म कब हुआ था?
इसका सही जवाब है 1455 ईस्वी में संत कबीर का जन्म हुआ था। अगला प्रश्न है, भारत पर मंगोलों का प्रथम आक्रमण कब हुआ था? इसका सही जवाब है 1241 ईस्वी में मंगोलों का प्रथम आक्रमण भारत पर हुआ था। अगला प्रश्न है, अलबरूनी का भारत आगमन कब हुआ? इसका सही जवाब है सन 1030 ईस्वी में अलबरूनी का भारत आगमन हुआ। अगला प्रश्न है, चंदावर का युद्ध कब हुआ और इसमें कौन पराजित हुआ? इसका सही जवाब है ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में चंदावर का युद्ध हुआ और इसमें जयचंद पराजित हुआ। अगला प्रश्न है, रजिया सुल्तान गद्दी पर कब बैठी? इसका सही जवाब है 1236 ईस्वी में रजिया सुल्तान गद्दी पर बैठी। अगला प्रश्न है, changej khan ने bharat par aakraman कब किया? इसका सही जवाब है 1221 ईस्वी में changej khan ने भारत पर आक्रमण किया। अगला प्रश्न है, मोहम्मद गौरी की मृत्यु कब हुई? इसका सही जवाब है 1206 ईस्वी में मोहम्मद गौरी की मृत्यु हुई। अगला प्रश्न है, लोदी वंश की स्थापना कब हुई? इसका सही जवाब है चौदह सौ इक्यावन ईस्वी में लोदी वंश की स्थापना हुई। अगला प्रश्न है, लोदी वंश का संस्थापक कौन था? इसका सही जवाब है बहलोल लोदी लोदी वंश का संस्थापक था। अंतिम प्रश्न है, बादशाह अकबर की मृत्यु कब हुई? इसका सही जवाब है 1605 ईस्वी में बादशाह अकबर की मृत्यु हुई। दोस्तों, एक प्रश्न आप सभी के लिए है जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अकबर ने महाराणा प्रताप को कब और किस युद्ध में पराजित किया था? दोस्तों, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें।